तो दोस्तों बात करते हैं ओला स्कूटर की जो EV टूविलर सेग्मेंट में S1 और S1 प्रो को सक्सेस्फुली लॉंच करके टूविलर EV मार्केट लीडर बनी हुई है और उस पादसाहत को बनाय रखने के लिए ओला ने एक और एफड़बल सेग्मेंट में S1 लॉंच कर दिया है जिसकी डिलेवरी जुलाई में ही एक्सपेक्टेड है बात तो बात करते हैं डिजाइन लेंग्वेज की इस बार ओला ने अपने सारी कम्यों को दूर करते हुए डिजाइन में काफी सारे फेर बदल किये हैं S1 Air में अब आपको मिलेगा निवली डिजाइन ग्रैब रिल जो उपर की तरफ है जो पिलियन को ग्रैब करने में काफी हल्फुल होता है साथ ही S1 Air में 34 लिटर का आपको अच्छा खासा बूर्टर स्पेस भी मिल जाता है और साथ में मिलेगा डूल टोन बोडी कलर S1 Air आपको मिलेगी टेलिस्कॉपिक सस्पेंशन के साथ जो पहले मोनो सस्पेंशन मिला करती थी ओला अब हम इंडेन को और भी ज्यादा बेहतर समझने लगा है साथ में एक फ्लैट फूड बोड भी दिया गया है जो ओला में पहले नहीं हुआ करता था बात करें फीचर्स की तो S1 Air में आपको 7 इंच का टच स्क्रिन दिया गया है आपको दिया गया है रिमोट अनलोक और लॉक करने का फीचर्स नविगेशन और मुजिक सिस्टम जैसे फीचर्स भी दिये गया है आगे बढ़ते हैं पॉफरमेंस की बात करते हैं तो टॉप स्पीड आपको 85 किलो मिटर पर आवर का मिल जाएगा वहीं 4.5 किलोवाट की मोटर आपको अच्छा खासा पावर देगी रेंज आपको मिलेगा 86 किलो मिटर टू 125 किलो मिटर का बात करें बैटरी केपिसिटी की तो 2, 3, and 4 किलो आवर के बैटरी पर आपसन दिये गए हैं बात करें प्राइस की तो 2 किलो आवर बैटरी केपिसिटी में आपको 85 किलो मिटर की रेंज मिलती है और एक सुरूम प्राइस पढ़ेगा 85,000 वहीं 3 किलो आवर में आपको 125 किलो मिटर की रेंज देखने को मिलेग जिसकी एक सुरूम प्राइस पढ़ेगी 1 लाग 4 किलो आवर में आपको 165 किलो मिटर का रेंज देखने को मिलेगा और एक सुरूम पढ़ेगी 1 लाग 9,000 तो दोस्तो ये थी सारी जनकारी S1 Air के बारे में अगर आप भी affordable electrical scooter लेना चाहते हैं तो आप भी S1 Air को book करा सकते हैं ऐसी और भी upcoming bike and scooter के बारे में जानना चाहते हैं तो चैनल को subscribe करना न भूले आपका दिन सुभ रहे